राष्ट सरपर्थम की बात लली सुमन के साथ कार्द करम में नेशनल टीवी चैनल कात्यानी पर आप सभी राष्ट भासियों का स्वादा थे स्वास्त मंत्राले ने कोरोना के बढ़ते मामलों के संदर्व में अपनी सापताहिक प्रेसवारता की इस अफसर पर मंत्राले ने जनता को सावधानी बरतने की सलाह दी और कहा कि विश्व के कई देशों में अभी भी कोरोना के मामले आ रहे हैं पूरे विश्व में 15 लाग के किस्तिति के बारे में बताना चाहेंगे अगर हम विश के परिपेक्षे में देखें तो हम देखते हैं कि on an average पिछले एक हफ़ते से विश में अभी भी पंदरा लाग से अधिक केसिद रिपोर्ट किये जा रहे हैं विश में टोटल एक्टिव केसिद की संख्या अप्रॉक्स चाहर हजार के करीब केसिद और डेली बेसिद विश में एज़े पीक नोट किये गए थे और इस बार ओमिक्रों ड्रिवन जो यह हमारे सामने सर्जाई थी विश में इसमें 42,34,712 केसिद 19 जनवरी को नोट किये गए और अभी भी अगर हम देखें तो पुरानी सर्जेद क अनलाइज करें तो देखते हैं कि 42.3 लाक केसिद पर डे जो कि 19 जनवरी को नोट किया गया वह पिछली सर्ज के मुकाबले में अप्रॉक्समेटली 4.68 टाइम्स हाइयर है और अभी भी विश के कहीं देशे में एक काफी कंटिनूट सर्ज नोट किया जा रहा है अगर हम उ पिछले दो हफते में 326,000 केसिद नोट किये गए रश्य में 284,000 साउथ कोरिया में 277,000 और इसी तरह से जो दस देशों की संखिया जो डेटा हमने आपके सामने सब्मिट किया है उसके अंतरगत हम देखें तो टोटल 56.42 परसेंट केसे अभी इन दस देशों में ऑन एन आ 304 परसेंट, साउथ कोरिया में 7.33 परसेंट, यहां यहां यह डेटा माप सब के सामने इसलिए सम्मिट कर रहे हैं क्योंकि हम आप सब को अवगत कराना चाहते हैं कि अभी भी Across the world, across many countries हम देखते हैं कि काफी अधिक संख्या में अभी भी केसेंट किये जा रहे हैं इसी के साथ ही जहां एक स्थाई पर काफी अधिक संख्या में कहीं देशों में केसेंट किये जा रहे हैं इसी के साथ ही कहीं देशों में एक increasing trajectory continued basis पर अभी भी बनी हुई है उधारण के रूप में जैसे हम South Korea का data analyze करते हैं तो जहां 16 से 22 फरवरी के समय पर average daily cases एक लाग दस अजार नौसो चार थे वह 23 फरवरी से एक मार्च में बढ़कर 1,66,215 के करीब cases हुई यानि की week on week basis पर 1.5 times एक sharp सर्ज हमने cases में वहाँ पर भी note किया है इसी तरह अगर आप देखें वियतनाम में week on week basis पर cases की संख्या दुगनी से अधिक हुई है Malaysia में दुगनी हुई है उतनी ही maintained है लेकिन अधिक संख्या में cases आ रहे हैं इसी के साथ ही Hong Kong में जैसे 4.3 times cases की संख्या में व्रद्धी हुई है और New Zealand में तो as high as 6.5 times cases में व्रद्धी note की गई है यह data हम आप सब के सामने इसलिए submit करना चाहते हैं जिससे हमें यह clear समझ में आता है कि विष्ट के कहीं देशों में अभी अधिक संख्या में cases आ रहे हैं और इसी के साथ ही विष्ट के काफी देशों में अभी एक increasing trajectory of cases को note किया जा रहा है अगर इसी data को विष्ट के पेक्षे में further analyze करें तो जैसे कि हमने इस slide में दर्शाया है 19 से 25 जनवरी वाले हफते में 34,26,369 cases on an average wish में report किये गए daily basis पर और उसके बाद से continue decreasing cases across the world note किया जा रहा है लेकिन जैसे इसे पहले submit किया है कि अभी भी 15,00,000 से अधिक cases on a daily basis note किया जा रहे है यानि कि जो decrease in cases जो एक peak note किया गया था उसके comparison में approximately 55.7% decline ही note किया गया है इसी को अगर हम इंडिया के परिपेक्षे में analyze करें तो हम देखते हैं कि जहां देश में on an average 19 से 25 जनवरी वाले हफते में 3,00,000 से अधिक cases daily basis पर note किये गए अब वह cases की संकिया 96.4% घटकर on an average 11,000 के करीब cases weekly basis पर देश में note किये जा रहे है यहां हम यह दर्शाना चाहते हैं कि एक स्थाई पर देश में जो wish का trend रहा है in terms of case management in terms of cases जो note किये गए उसमें एक sharp trajectory हमारे देश में note की गई और एक sharp कमी हमारे देश में note की गई जिससे लगता है कि overall case management में काफी positive result देश ने note किये है और इसी के साथ ही जब 11302 cases average basis पर देश में note किये गए है और हम wish के cases के परिपेक्षे में देखें तो only 0.7% of the global cases अभी इंडिया में आ रहे हैं जबकि हमारा देश approximately 17% of the world population को represent करता है इसी के साथ ही अगर हम wish में death की trajectory को भी analyze करें तो जैसे की slide में हमने आपको दर्चाया है on an average 2-8 फरवरी वाले हफते में wish में 10,787 deaths on a daily basis note की गई और एक decreasing trend note किया जा रहा है लेकिन अभी भी 8330 deaths on a daily basis wish में note की जा रही है बाइस वर्षों से प्रकाशित मदर इंडिया पत्रिका परते रहें देश दुनिया की खबरों के लिए और अधिक खबरों के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दर्पन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले के लिए DP दॉटिकेशन बार में धिए। काईब चैनल देख लिए और आप हमारे यूटिकेशन अभी शूजब टो दॉटिकेशन अभी खबरों को तो आप हमारे रहें पारतेव लिए Cाराइब कि अपिछ चाईबने कि अजसे के और भग दूए कर दो कर दो कि बाल मोई झाई बाल